करने की हो रही है। कांग्रेस अपने नेताओं को अपने वकीलों से चित करने चल पड़ी है। हालाँकि पायलट समर्थकों ने अपने पत्ते अभी नहीं खोले हैं, लेकिन बात कांग्रेस के साथ रहने की कर रहे हैं। बावजूद इसके पार्टी में हालात बड़े मुश्किल नजर आ रहे हैं। राजनीति के पुराने खिलाड़ी गहलोत बिसात पर पायलट को चारों खाने चित करने की फिराक में हैं। काफी मुस्तैदी से मेहनत भी कर रहे हैं। अब वे तंज भी कस रहे हैं, कह रहे हैं पायलट को उम्र से ज्यादा मिला है, लेकिन शायद अब नहीं।
कोई अच्छा इंग्लिश हिंदी बोलना, अच्छी बाइट देना, वो सब कुछ नहीं होता है। अच्छे हैंडसम पर्सन नहीं होता, सब कुछ नहीं होता है। आपके दिल में क्या है देश के लिए, आपका कमिटमेंट क्या है, आपकी विचारधारा, नीति, कार्यक्रम जो है आपकी पार्टी के, कितना बड़ा कमिटमेंट है आपका, ये सब देखा जाता है आपको।
भाजपा नेता व केंद्रीय मंत्री गजेंद्र शेखावत ने एक ट्वीट कर कांग्रेस पर निशाना साधा और लिखा कि अपने हर विवाद का ठीकरा पड़ोसी पर फोड़ते हैं और पड़ोसी से निपटने के समय घर वालों को ही कोसते हैं। अच्छी अंग्रेजी बोलने से कुछ नहीं होता, परिवार के साथ कमिटमेंट मायने रखता है। गहलोत जी का हर बयान कांग्रेसियों पर गांधी परिवार के मालिकाना हक की पुष्टि करता है। वहीं कांग्रेस ने राजस्थान में सभी जिला और ब्लॉक समितियाँ भी भंग कर दी हैं। कांग्रेस में एक बार फिर युवा नेतृत्व निराशा से घिरा और बुजुर्ग नेताओं की जड़ अंदर तक जमी दिखाई दे रही हैं। कांग्रेस के इस खींचातान का असर सरकार पर भी पड़ेगा, इसकी आशंका गहराती जा रही है। सरकार पर खतरे के लिए कांग्रेस यूँ तो विपक्षी दल भाजपा पर हमलावर है। भाजपा ने भी पलटवार किया और कहा कि अपना घर संभालने पर कांग्रेस को ज्यादा ध्यान देना चाहिए। बुधवार को राज्य की राजनीतिक स्थिति पर एक बैठक भाजपा ने भी की और नेता विपक्ष गुलाब चंद ने तो एक बार फिर कांग्रेस को निशाने पर लिया।
देखो, मैं हम तो दोनों को ही देख रहे हैं। हमारे सामने तो अशोक जी भी वैसे ही हैं जैसे पायलट साहब हैं। दोनों को एक्शन को देख करके हमारी पार्टी उसके आधार पर आगे की क्या नीति बनाए, इसके लिए हम सामूहिक विचार करने के लिए हमेशा।
कांग्रेस आलाकमान के दोहरे रवैये से पायलट के काफी समर्थक खफा हैं। अजमेर सहित राजस्थान में कई जगहों पर गहलोत के खिलाफ समर्थकों ने विरोध भी किया। मुख्यमंत्री का पुतला भी फूंक डाला। विरोध, सहयोग, समर्थन सब राजनीति की बिसात पर राजस्थान में कुछ दिन।
करेंगे। रक्षा मंत्री वहाँ की ताजा स्थिति का जायजा लेंगे। इस महीने की शुरुआत में तीन जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लद्दाख का दौरा किया था। पीएम नरेंद्र मोदी ने वहाँ अग्रिम पोस्ट पर जवानों से मुलाकात कर उनका हौसला बढ़ाया था। पीएम ने थल सेना, वायुसेना और आईटीबीपी के जवानों से मुलाकात की थी। भारत चीन सीमा पर तनाव के बीच प्रधानमंत्री ने परोक्ष रूप से कड़ा संदेश दिया था। हालाँकि मंगलवार को कोर कमांडर स्तर की चौथे दौर की वार्ता दोनों देश के बीच हुई।
ये बैठक मैराथन बैठक रही और 14 घंटे से ज्यादा चली। भारत ने चीन को दो टूक शब्दों में कहा कि चीन को पैंगोंग एरिया में फिंगर आर्ट से पीछे जाना होगा। साथ ही सैनिकों की तैनाती कम करने के लिए भी अपनी शर्तें रखीं।